आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए बच्चों, इसमें बोला क्या जा रहा है कि 10 बल्बों को विद्युत सप्लाई लाइन से श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। 10 समान बल्बों को समान विद्युत सप्लाई लाइन से पार्श्व क्रम परिपथ में जोड़ा जाता है। किस परिपथ में प्रत्येक बल्ब के बीच उच्चतम वोल्टेज होगी? तो देखिए, पहले तो क्या बोला जा रहा है, बल्ब को अगर हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ श्रेणी क्रम, ठीक है, तो श्रेणी क्रम में क्या हो जाता है, जुड़ जाते हैं ना, जितने भी बल्ब का प्रतिरोध होगा वो जुड़ जाएगा। तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा, अगर मैं आर एस लिखता हूँ श्रेणी क्रम में और प्रत्येक बल्ब का प्रतिरोध आर है तो दस आर के बराबर हो जाएगा, है ना, दस गुना हो जाएगा। ये फॉर्मूला होता है ना, अगर आर एस बराबर मान लो एन बल्ब है तो एन आर, ठीक है, आर क्या है, एक बल्ब का प्रतिरोध है। अब वैसे अगर मैं पार्श्व क्रम में लूं, ठीक है, अगर मैं पार्श्व क्रम में जोड़ता हूं, इसको मैं आर पी से दर्शा देता हूं, तो ये क्या हो जाएगा, मान लो एक जो बल्ब का प्रतिरोध आर है तो पार्श्व क्रम में दस बल्ब का कितना प्रतिरोध हो जाएगा, आर बटा दस हो जाएगा। मतलब इसमें भाग कर देते हैं और ये इसमें गुणा होता है, ठीक है। ये इसका सूत्र अगर लिख तो ये आर पी के लिए क्या होता है, आर बटा एन, ये इसका फॉर्मूला है, ठीक है, अगर समान प्रतिरोध होता है सभी का तो। तो आप यहाँ पर देखिए, देखिए यहाँ पर आर एस क्या हो रहा है, बड़ा हो रहा है ना, आर एस बड़ा मिलेगा आर पी के तुलना में। आर एस मतलब श्रेणी क्रम में जो कुल प्रतिरोध मिलेगा वो पार्श्व क्रम में कुल प्रतिरोध से बड़ा होगा, हमेशा ज्यादा होगा। तो देखिए जब प्रतिरोध ज्यादा होगा तो वहां पर धारा कम प्रवाहित होगी, मतलब आई एस यहाँ पर क्या होगा, कम होगा, ठीक है, श्रेणी क्रम में, और पैरेलल पार्श्व क्रम में ज्यादा धारा प्रवाहित होगी। तो अगर इसका वोल्टेज के साथ संबंध देखेंगे तो वोल्टेज क्या होता है, वोल्टेज जो है धारा के अनुक्रमानुपाती होता है ना, तो जिसमें धारा कम है तो उसमें भी कम वोल्टेज होगा, जिसमें धारा ज्यादा है तो उसका भी वोल्टेज होगा, मतलब वी एस छोटा होगा और वी पी ज्यादा होगा। तो वी पी ज्यादा होगा मतलब पार्श्व क्रम में हमको ज्यादा मिलेगा। तो किस परिपथ में प्रत्येक बल्ब के बीच उच्चतम वोल्टेज होगी, तो इसका उत्तर हो जाएगा पार्श्व क्रम, पार्श्व क्रम।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।